Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। सो यार आज की वीडियो के अंदर मैं आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूं और बहुत ही इंटरेस्टिंग भी, कि अक्सर हमें सुनने के लिए मिलता है कि यार इस एमबीए कॉलेज की placements बहुत हाई गई, इस एमबीए कॉलेज ने record placements अचीव करी। तो ऐसा क्यों होता है कि एमबीए करने के बाद बच्चों की बहुत ही अमेजिंग सैलरी लगती है, बहुत ही अमेजिंग सीटीसी और पैकेज लगता है? इन सारी चीजों को हम समझने की कोशिश करेंगे, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would like to request you please channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। एंड आप हमारी स्टडी बस ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो, वहां पे आपको फ्री कैट के और एमबीए के मॉक्स एंड वीडियोस मिलते हैं। आप हमारे साथ इंस्टाग्राम पे भी कनेक्ट हो सकते हो, हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz underscore education. And friends अगर आप स्टडी बस के पेन ड्राइव कोर्स में एनरोल करना चाहते हो तो आपको कंप्लीट डिटेल्स हमारी वेबसाइट www.studybuzz.co.in पे मिल जाएगी। यहीं जाके आप अपना ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हो। और हर पेन ड्राइव के साथ मिलता है आपको एक पोर्टल जिसमें आपको ई बुक्स की facility, topic wise test, weekly current affairs test और सारे फुल लेंथ मॉक्स भी मिलते हैं। इसके अलावा आपको एक स्टडी प्लानर का भी फीचर मिलता है जिसके अंदर आप एक ऑर्गेनाइज मैनर के अंदर अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें रिकॉर्ड MBA placements की, अगर आप न्यूज़पेपर रेगुलरली पढ़ते हो या आप ऑनलाइन न्यूज़ फॉलो करते हो तो अक्सर आपको देखने के लिए मिलता है कि इस कॉलेज ने इतना बड़ा रिकॉर्ड बनाया। फॉर एग्जांपल एफएमएस ने ये रिकॉर्ड बनाया, फोर ने ये रिकॉर्ड बनाया, आईआईएम बैंगलोर ने, आईआईएम अहमदाबाद ने, कैलकाटा ने ये रिकॉर्ड बनाया, या एक्सएलआरआई ने थर्टी लैक्स की एवरेज सीटीसी प्रोवाइड करी है, या एसपी जैन ने ट्वेंटी फाइव लैक्स से ज्यादा किया, थर्टी लैक्स की एवरेज सीटीसी प्रोवाइड करी है। ऐसा क्यों हो रहा है कि इतना अच्छा ट्रेंड placements का एमबीए के अंदर देखने के लिए मिल रहा है? इसके पीछे क्या रीजंस हैं? और ये आपके लिए एक बहुत ही मोटिवेटिंग फैक्टर भी हो सकता है कि क्यों आपको बहुत मेहनत करके एक अच्छे कॉलेज में चले जाना चाहिए, बिकॉज अगर आप ऐसे कॉलेज को कन्वर्ट कर लेते हो तो आपकी भी ऐसी placements लग सकती है। तो फ्रेंड्स अगर हम देखें कि कौन से एमबीएज हैं जिनकी हाईएस्ट सैलरी रहती है इंडिया के अंदर, तो ये कुछ डोमेन्स हैं। अगर आप इन डोमेन्स के अंदर एमबीए करते हो तो आपकी बहुत ही अच्छी सैलरी लग सकती है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप कंसल्टिंग के अंदर करते हो, फाइनेंस के अंदर, ह्यूमन रिसोर्स के अंदर, ऑपरेशंस के अंदर, आईटी में, मार्केटिंग में, जनरल मैनेजमेंट में, इंटरनेशनल बिजनेस में, या सप्लाई चेन मैनेजमेंट के अंदर, या ऑपरेशंस के अंदर, अब जो आपकी स्पेशलाइजेशन होती है वो आपको सेकेंड ईयर में चूज करनी होती है। फर्स्ट ईयर के अंदर आपको सारे जनरल सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं। तो अगर आप अपनी पसंद की स्पेशलाइजेशन चूज करते हो, डिपेंडिंग आपको फर्स्ट ईयर में पढ़ के क्या चीजें अच्छी लगती है, तो इन सारे डोमेन्स के अंदर आपको एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, एक बहुत अच्छी सीटीसी की, एक बहुत अच्छी सैलरी की, एक बहुत अच्छी जॉब की अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है।
अगर फ्रेंड्स हम बात करें सबसे बड़ा रीजन क्या है, सबसे बड़ा रीजन है कि अगर आप किसी अच्छे कॉलेज को कन्वर्ट कर लेते हो तो वहां से कॉर्पोरेट्स या कंपनीज की हाई डिमांड है बच्चों की। यानी कि अगर सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट कंडीशन क्या है कि आपने अच्छी जगह से करा होना चाहिए। फॉर एग्जांपल आपने आईआईएम से किया है या आपने एफएमएस से किया है या आपने एक्सएलआरआई से किया है या आपने इसी से मिलते जुलते एसपी जैन जैसे कॉलेज से किया है या और टॉप कॉलेजेस से किया है, बहुत सारे टॉप कॉलेजेस हैं, तो इन कॉलेजेस की डिमांड बहुत ज्यादा हाई है। नो डाउट इन कॉलेजेस में एडमिशन लेने के लिए हमें एक टफ कंपटीशन फेस करना पड़ता है, लेकिन अगर आप अच्छे कॉलेजेस कन्वर्ट कर लेते हो तो वहां पे जो ग्रेजुएट्स है उनकी बहुत हाई डिमांड है। इस वजह से जो टॉप कॉर्पोरेट हाउसेज हैं वो एक बहुत ही अच्छा सैलरी और सीटीसी पैकेज इन सबको ऑफर करते हैं। उसके बाद तो फ्रेंड्स अब टू इयर्स का जो एमबीए है वो सिर्फ और सिर्फ ऐसा नहीं है कि आपको बुक लर्निंग रह गई है। टू इयर्स के अंदर आपको इमेंस एक्सपोजर दिया जाता है अलग-अलग एक्टिविटीज के थ्रू, यानी कि आपको टू इयर्स में सिर्फ और सिर्फ बुक्स नहीं पढ़ाई जाती, आपको बहुत सारी पीयर टू पीयर लर्निंग कराई जाती है, क्लास डाइवर्सिटी होती है, बच्चे कुछ टेक्निकल बैकग्राउंड से होते हैं, कुछ मैनेजमेंट बैकग्राउंड से होते हैं, कुछ लीगल बैकग्राउंड से होते हैं, कुछ आ, मेडिकल से होते हैं, अलग-अलग डाइवर्सिटी से होते हैं, उनका प्रोफेशनल एक्सपीरियंस भी होता है जिससे आप सीख सकते हो, जो क्लास की लर्निंग में ऐड करता है। इसके अलावा आपका स्ट्रॉन्ग नेटवर्क बनता है, किसके साथ? आपके पीयर्स के साथ, आपके टीचर्स के साथ, आपके एल्यूमिनाइज के साथ, जो विजिटिंग फैकल्टीज होती है उनके साथ प्रोफेशनल एंड कल्चरल बैकग्राउंड्स बनते हैं, जो आप समर इंटर्नशिप्स करते हो वहां आपका नेटवर्क बनता है। इसके अलावा आपको बहुत सारे कोर्सेज जो ऑफर करे जाते हैं फर्स्ट ईयर के अंदर, सेकंड ईयर के अंदर, वो आपको बहुत सारी चीजें दिखाते हैं कि कैसे एक ऑर्गेनाइजेशन वर्क करती है, कैसे उन कॉन्सेप्ट्स को आप बिजनेस के अंदर इंप्लीमेंट कर सकते हो, कैसे वो टूल्स आप इंडस्ट्री के अंदर यूज कर सकते हो। और ये बहुत हाई डिमांड के अंदर होते हैं because business के लिए ये सारी चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको इन डेप्थ नॉलेज दी जाती है, इंसाइट्स दी जाती है, बहुत सारी चीजें आपको सिखाई जाती है जिससे आप जिस भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर फ्यूचर में आप जाओगे उसके अंदर आपकी वैल्यू एडिशन हो पाए। तो यानी कि टू इयर्स आपकी सिर्फ सिर्फ बुक लर्निंग नहीं है, आपको इमेंस एक्सपोजर भी दिया जाता है जिससे कि आपकी पर्सनैलिटी एक तरीके से डेवलप होकर निकलती है, जिसकी वजह से एमबीएस बहुत हाई डिमांड में है, जिसकी वजह से कंपनीज बहुत high salary top MBA graduates को दे रही है। तो फ्रेंड्स एमबीए के अंदर क्या-क्या सिखाया जाता है कि बच्चों को इक्विप किया जाता है विद नॉलेज और एक्सपर्टीज भी उनको सिखाई जाती है कि वो कैसे की पोजीशंस को हैंडल कर सकते हैं। यानी कि इन फ्यूचर जब आप मैनेजर बनोगे तो आपको पता होना चाहिए कि एक मैनेजर के क्या काम है, मैनेजर को कैसे बिहेव करना है, मैनेजर को कैसे एक्ट करना है। तो ऑर्गेनाइजेशन का बर्ड आई व्यू सिखाया जाता है, उसके बाद ऑपरेशंस की इंसाइट दी जाती है, प्रोसेसेस बताई जाती है। तो ये सारी चीजें एमबीए ग्रेजुएट्स को आती होती है, तो ये कंपनी को बहुत ज्यादा हेल्प करती है उनके बिजनेस के अंदर।
और स्ट्रैटेजिक डिसीजन मेकिंग रोल्स के अंदर इनको हायर किया जाता है because company को इनकी बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट रहती है कि कैसे स्ट्रैटेजिक डिसीजन मेकिंग के थ्रू वो अपने बिजनेस को एक एफिशिएंट मैनर के अंदर कंडक्ट कर सके। इसके अलावा इनोवेशन बहुत ज्यादा जरूरी होती है किसी भी बिजनेस में ताकि वो कंपटीशन के ऊपर उसको एक एज मिल सके। तो अगर एमबीए ग्रेजुएट्स की लैटरल थिंकिंग या उनकी क्रिटिकल थिंकिंग बहुत अच्छी है और वो इनोवेटिव हैं तो कंपनी को बहुत ज्यादा हेल्प मिलती है कि वो इनोवेशन के थ्रू अपने कंपटीशन को सरपास कर सके। उसके बाद फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है कि बच्चों को वर्सेटाइल स्किल सेट उनका डेवलप होता है, यानी कि अगर आपको अपना स्किल सेट वाइडन करना है तो एमबीए कोर्स आपके लिए बहुत ही अच्छी एक अपॉर्चुनिटी हो सकता है, एक बहुत ही अच्छा मीडियम या टूल हो सकता है। आपको एक प्लेटफॉर्म दिया जाता है जहां आप अपनी स्किल्स बिल्ड कर सकते हो, डाइवर्सिफाई कर सकते हो, एक्सपैंड कर सकते हो और न्यू ग्राउंड्स भी आप सीख सकते हो। इसके अलावा आपको वाइड ब्रेथ ऑफ नॉलेज दी जाती है, आपको लीडरशिप पोजीशंस के बारे में सिखाया जाता है, आपको फंक्शनल एरियाज कैसे मैनेज करने हैं ये सारी चीजें सिखाई जाती है। तो इस वजह से बहुत ज्यादा हाई डिमांड रहती है कंपनीज के अंदर अगर आपकी स्किल सेट बहुत अच्छी है तो। उसके बाद एमबीए के अंदर आपकी soft skills and communication skills भी काफी डेवलप होती हैं बिकॉज आपको बहुत सारी प्रेजेंटेशंस देनी होती है, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स करने होते हैं, कई बार आपको डिबेटिंग कॉम्पिटिशन्स के अंदर, केस स्टडी कॉम्पिटिशन्स के अंदर या बिजनेस प्लान कॉम्पिटिशन्स के अंदर जाना होता है। आपको listening, coordination, negotiation, perceptiveness, persuasion, ये सारी एबिलिटीज भी आपकी कहीं ना कहीं डेवलप होती है जब आप इतने लोगों से इंटरेक्ट करते हो। तो मैनेजर की एक एबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि उसको अंडरस्टैंड करना है एंड कनेक्ट करना है ह्यूमन लेवल, और इसके लिए उसका इमोशनल आईक्यू भी होना बहुत अच्छा है और बहुत इंपॉर्टेंट है। सो ये सारी चीजें भी सिखाई जाती है और ये सारी रिक्वायरमेंट किसी भी एक कॉर्पोरेट हाउस की होती है। उसके बाद जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अब रोट लर्निंग नहीं रह गई एमबीए के अंदर, यानी कि ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ और सिर्फ थ्योरी पढ़ाई जा रही है। अब सारे MBA colleges का, मैक्सिमम MBA colleges का जो करिकुलम है वो केस स्टडी बेस्ड करिकुलम हो गया है, यानी कि आपको किसी भी तरीके से सिर्फ रट्टाफिकेशन नहीं करनी है, आपको केस स्टडी के थ्रू सिखाया जाता है। जो टॉप इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज की केस स्टडीज होती हैं उनसे बच्चों को सिखाया जाता है। तो बच्चों को ये पता लगता है कि यार एक्चुअल प्रॉब्लम्स को कैसे हैंडल करना है, क्या-क्या चैलेंजेस एक बिजनेस फेस करता है और कैसे हमें उसको ओवरकम करना है, क्या केस स्टडी को हम इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें एक किसी की भी पर्सनालिटी को बहुत ज्यादा ग्रूम कर देती है टू इयर्स के अंदर, जिसकी वजह से बहुत हाई डिमांड कॉर्पोरेट हाउसेस की रहती है। अगर आपने अच्छी जगह से एमबीए किया और अगर आपके पास रेलेवेंट स्किल्स हैं तो आपकी एक बहुत हाई डिमांड रहेगी और आपको भी एक बहुत अच्छी सैलरी या पैकेज या जॉब मिल सकती है। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ रीजंस कि क्यों एमबीए जो ग्रेजुएट्स होते हैं उनकी सैलरी बहुत हाई होती है। तो अगर आप भी मोटिवेटेड हो एमबीए करने के लिए तो आपको कंप्लीट डिटेल्स हमारी वेबसाइट, हमारे चैनल के ऊपर मिल जाएगी। अगर आपको पेन ड्राइव कोर्स में या लाइव बैच में एनरोल होना है तो हमारी वेबसाइट है W W W dot Studybuzz.co.in। Please हमारे साथ इंस्टाग्राम पे जरूर कनेक्ट हो जाना। हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz underscore education। और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमें व्हाट्सएप या ईमेल भी कर सकते हो। So thanks a lot friends, all the best, God bless you.